जी भाई आईएफआरएस नाइन की डिस्कशन शुरू करते हैं। IFRS nine MCQs. अच्छा भाई आ, पहला सवाल है for a debt investment. Debt investment के लिए मेरे भाई आ, ये है डिबेंचर आपने बाय किए हैं। For a debt investment to be held under amortised cost it must pass two test. Debt investment को अगर आपने अमोर्टाइज कॉस्ट पे रखना है तो इसके लिए दो टेस्ट पास होने चाहिए। अब वो दो टेस्ट कौन से हैं ये आप आके देखें जी पेज नंबर 544 पर। अमोर्टाइज कॉस्ट में पे रखने के लिए दो टेस्ट पास होने चाहिए, बिजनेस मॉडल टेस्ट और कैश फ्लो करेक्टरिस्टिक टेस्ट। तो ये दो टेस्ट पास होने चाहिए। One of these is contractual cash flow test, एक कॉन्ट्रेक्चुअल कैश फ्लो टेस्ट है और दूसरा बिजनेस मॉडल टेस्ट। बाकी ये पता नहीं इसने कोई अपनी तरफ से टेस्ट बनाए हुए थे। अच्छा जी, what is the default classification for equity investment? अच्छा स्क्रीन शो नहीं हो रही। नहीं भाई बाकियों को तो हो रही है, बाकियों को हो रही है ना स्क्रीन शो? ओके कर दें जरा। हाँ सबको हो रही है स्क्रीन शो। अच्छा जी, आ, अगला जी, what is the default classification for an equity investment? Share purchase हो रहे हैं, शेयर परचेज हो रहे हैं। शेयर परचेज होने के लिए डिफॉल्ट क्लासिफिकेशन। अच्छा शेयर परचेज जो हो रहे हैं मुझे भी नहीं शो हो रही, से हैरत की बात है, पता नहीं सबको तो शो हो रही है, अब मेरे एंड से तो कोई इशू नहीं आ रहा और बाकी स्टूडेंट्स भी बता रहे हैं शो हो रही है जी, सब कुछ हो रही है। अच्छा शेयर्स परचेज किए हैं जी, शेयर्स परचेज करने के लिए आपके पास कौन सी वाली ऑप्शन अवेलेबल है? डिफॉल्ट। शेयर्स परचेज करने डिफॉल्ट ऑप्शन कौन सी है? डिफॉल्ट, डिफॉल्ट ऑप्शन जो है ना वो एफ ई टी पी एल ही है, क्योंकि इसको मैंने कहा था ये इलेक्टिव है, क्लास में लिखवाया भी था। डिफॉल्ट ऑप्शन शेयर्स के लिए यही है, fair value through profit loss. Diamond Limited purchase shares, purchase shares यानी page number 543। Diamond Limited purchase 10,000 shares on यकम September, making the election to use alternative treatment. अच्छा जी, शेयर्स के लिए जो ट्रीटमेंट है ना डिफॉल्ट, वो एफ ई टी पी एल है। ऑल्टरनेटिव ट्रीटमेंट है फेयर वैल्यू थ्रू ओसीआई।
तो इन्होंने ऑल्टरनेटिव ट्रीटमेंट पसंद की है। तो ऑल्टरनेटिव ट्रीटमेंट अंडरलाइन कर लें जरा शेयर्स के लिए। ऑल्टरनेटिव ट्रीटमेंट शेयर्स के लिए फेयर वैल्यू थ्रू ओसीआई है। और एफवीटीपीएल का नाम रख लें default treatment default categorization the shares cost is पैंतीस ट्रांजेक्शन कॉस्ट अब कैपिटलाइज नहीं होगी नहीं होगी क्योंकि एफईटी ओसीआई है। तो शेयर कॉस्ट पैंतीस होगी ट्रांजेक्शन कॉस्ट इज़ पाँच हज़ार। एट इकतीस दिसंबर शेयर आर ट्रेडिंग कितने? शेयर्स की मार्केट में कीमत इतनी है। ट्रेडिंग का मतलब होता है बाज़ार में इतने के बिक रहे हैं। तो कोई नहीं इन्वेस्टमेंट का टी अकाउंट बनेगा, हो जाएगा। हो गया था ये तरफ़ बता दें। आसान था। ओके आगे चलें। Copper limited has purchase investment of पंद्रह हज़ार शेयर्स क्या बाय किए हैं? Shares at a cost of rupees sixty five each sixty five each के एतबार से आपने शेयर्स बाय किए हैं। Copper limited intend to sell these shares in short term इनको शॉर्ट टर्म में बेचने की नीयत है and holding them for trading purpose अब अगर आप देखें, इनको आपने, मैं उसी पेज पे हूँ 543 शॉर्ट टर्म के लिए हैं तो इसका मतलब है आपने ट्रेडिंग के लिए खरीदे हुए तो इनको एफ़ पे रखेंगे। और गेन निकालना वो कोई मसला नहीं था। आगे चलें। ये बड़ा मज़े का सवाल था। For which category of financial instruments financial instrument से क्या मुराद है? जरा बताएँ। फाइनेंशियल इंस्ट्रूमेंट से क्या मुराद है? टाइप करने में टाइम लगेगा आपको, लेकिन बताएँ। फाइनेंशियल इंस्ट्रूमेंट से मुराद है डिबेंचर बाय करना, डिबेंचर इशू करना, या शेयर बाय करना, जिस सारी कैटेगरीज आ जाती हैं। फाइनेंशियल लाइबिलिटीज भी एसेट्स भी, हत्ता कि इक्विटी भी आती है इसमें। अच्छा for which category of financial instrument transaction cost are excluded from initial value initial value से एक्सक्लूड कर दी जाती हैं, बल्कि उनको एक्सपेंस में डाल दिया जाता है पी एंड एल में। For which category of financial instruments उनको पी एंड एल में डाला जाता है। अच्छा financial liabilities at amortised cost उनको पी एंड एल में नहीं डाला जाता। Financial liabilities at amortised cost उनको पी एंड एल में नहीं डाला जाता। ये देखिएगा, कहीं आप एक्सक्लूड के लफ्ज से ये ना समझ लें कि हमने माइनस करनी होती है ट्रांजेक्शन कॉस्ट माइनस तो करनी होती है, लेकिन माइनस करके पी एंड एल में नहीं डालते। बस माइनस करके आपने एंट्री कर देनी होती है नेट से कैश डेबिट लोन क्रेडिट वो ऑटोमेटिकली इफ़ेक्टिव रेट के अंदर इस बात को इनकॉर्पोरेट कर लेता है कि ये जो इसकी एक्सपेंस है ट्रांजेक्शन कॉस्ट की, ये इफ़ेक्टिव रेट के अंदर ऑटोमेटिकली आ जाए। इसको अलग से पी एंड एल में पहले साल नहीं फेंकना होता। ट्रांजेक्शन कॉस्ट डिडक्ट करनी होती है। सवाल पूछ रहे पी एंड एल में फेंकना या नहीं फेंकना? बिल्कुल नहीं फेंकना पी एंड एल में।
Financial assets at fair value to profit and loss. Financial assets जो आपने रखे हुए हैं फेयर वैल्यू पे टू प्रॉफिट और लॉस, ये जी बिल्कुल इनको पी एंड एल में फेंकेंगे, इनको ट्रांजेक्शन कॉस्ट को एक्सपेंस बनाएँगे। फाइनेंशियल एसेट्स लिखा हुआ है, एसेट्स से मुराद डिबेंचर भी होंगे, शेयर्स भी होंगे। अगर शेयर्स एफ ई टी पी एल पे तो इनको एक्सपेंस में डालेंगे, ओसीआई वालों के एक्सपेंस में नहीं डालेंगे, financial assets at amortised cost वालों के भी एक्सपेंस में नहीं डालेंगे। कौन सी ऑप्शन थी जी? गुड, बी ऑप्शन थी। If a company had incurred a transaction cost in issuing debentures, issuing debentures, भाईजान इश्यूइंग डिबेंचर्स के लिए है पेज नंबर 547। इश्यूइंग डिबेंचर्स के लिए आपने ट्रांजैक्शन कॉस्ट इंकर की है तो क्या करना है? It should be deducted from the proceeds of debenture. Proceeds का मतलब लिख लें इशू प्राइस, इशू प्राइस में से इसको माइनस करना है। नेक्स्ट, एक मिनट जी, जरा पॉज हो गया सब कुछ, हॉल्ट हो गया, मैं इसको देख लूँ। जी आप सारे मौजूद हैं? रिकॉर्डिंग चल रही है हमारी? ओके अच्छा जी, अगला पढ़ें जी। If a company had incurred transaction cost, अगर एक कंपनी ने ट्रांजैक्शन कॉस्ट इंकर की है इन इशूइंग डिबेंचर्स, ये तो हो गया। Sodium Limited purchase debt instrument. Debt instrument क्या होते हैं? Debenture. Sodium Limited has purchase debenture, Sodium Limited ने डिबेंचर्स बाय किए हैं which will mature in 5 years time. SL intends to hold the debenture to maturity to collect interest. इन्होंने होल्ड करना है टू कलेक्ट इंटरेस्ट। डिबेंचर परचेज किए हैं, डिबेंचर परचेज करने के लिए पेज लगेगा 544। डिबेंचर परचेज किए हैं। अब अगर आपने डिबेंचर परचेज किए हैं ना, तो आपकी नीयत है इनको होल्ड करना। अगर होल्ड करना है तो फिर आप अमोर्टाइज कॉस्ट पे रखेंगे। How should this be measured in financial statements? इनको कहा जाएगा financial asset at amortised cost. Liability तो नहीं है ना, परचेज की है। आगे अब 5% डिबेंचर, ये 5% डिबेंचर क्या होते हैं? ये 5% क्या होता है?
वेल डन। फाइव परसेंट होता है जी coupon rate. Five percent debentures were issued, तो लाइबिलिटी टाइप सवाल है। ऑन यकम अप्रैल at total face value of twenty million, ये फेस वैल्यू आ गई। Direct cost of the issue were पांच लाख, ये ट्रांजेक्शन कॉस्ट आ गई। The debenture will be redeemed on इकतीस मार्च दो हज़ार तेरह, इतने साल बाद, at a substantial premium. Redemption price नहीं बताई, का अच्छे खासे प्रीमियम पे रिडीम होंगे। Effect at which amount the debenture will appear in balance sheet at इकतीस मार्च बारह। तो आपने दो साल की वर्किंग करनी थी और दो साल की वर्किंग करके इकतीस मार्च बारह पे पहुंच जाना था, यकम अप्रैल दस से चलते हुए इकतीस मार्च ग्यारह, इकतीस मार्च बारह। आसान था, क्लियर था, इसमें तो कोई मसला नहीं था, बस ट्रांजेक्शन कॉस्ट को माइनस करना था। कोई बोल नहीं रहा, मैं खुद ही आगे चलता हूँ। Point nine, how does IFRS nine require investment in equity? Investment in equity क्या होता है बोले? इन्वेस्टमेंट इन इक्विटी को आसान लफ्ज में हम क्या कहते हैं? नहीं, शेयर्स नहीं, परचेज शेयर बोला करें, purchase share, investment in equity, purchase share, share purchase किए, to be measured and accounted for, इनको मेजर कैसे करें और अकाउंट फॉर कैसे करें? In the absence of election at initial recognition, in the absence of election at initial recognition, initial recognition के वक्त आपने इलेक्टिव मॉडल चूज नहीं किया। ये बड़ा अच्छा लफ्ज था, ये कल क्लास में भी याद करेगा, टाइम मिला तो इसको मैं दोबारा बताऊंगा। In the absence of election at initial recognition, elect जो मॉडल किया जाता है ना वो एफ ई टी ओ सी आई है, इसकी, इसकी एब्सेंस में हमने कोई मॉडल पसंद किया है, फिर कौन सा होगा जरा बताएं? F E T P L, good. तो इनको F E T P L पे रखना था। आगे चलें जी। ऑन यकम जनवरी Oxygen purchase debt instruments for its fair value of five lakh. ये क्या है? Purchased for its fair value of five lakh, ये फाइव लाख क्या है यार, इतनी स्लो स्पीड। अच्छा यार, मियां तीब ने तो बात ही खत्म कर दी, हैरवे स्पेक्टर ने भी सारे हबीबी खुदा का खौफ करो, इशू कहाँ हो रहे हैं? परचेज हो रहे हैं। सिर्फ एक स्टूडेंट ने सही जवाब दिया, परचेज प्राइस इसने लिखा है, दू-, दूसरे स्टूडेंट का भी जवाब आ गया परचेज प्राइस। कोई खुदा का खौफ करो यार, क्या कर रहे हो? Oxygen limited purchase debenture for पांच lakh, it had a face value of साढ़े पांच लाख। वही हमारा मतलब है। नहीं यार, ऐसे तो मतलब नहीं है ना अब तो। पर ये देखिए ना यार, परचेज प्राइस है ये, purchased for, it is purchase price. तो इशू प्राइस सऊदी किंग कहां से होगी यार? क्या बंदा है ये, परचेज कर रहे हैं डिबेंचर या इशू हो रहे हैं डिबेंचर? सऊदी किंग क्या चाहते हो यार, अजीब बंदे हो। फिर दोबारा अपनी बात पे आप डटे हुए हो।
अच्छा ये सऊदी किंग नहीं, पहले भी गड़बड़ की है ना, परचेज ही लिखना था, माशाल्लाह लिखना परचेज था, लिखा कुछ और गया। चलें आगे। परचेज किए debenture at a face value of 5 lakh, it had a principal amount of इतने and was due to mature in 5 years. इनका कूपन रेट 6% है और इफेक्टिव रेट फारिग सवाल है, फारिग सवाल है ना, आगे चलें, कोई मसला तो नहीं, चलो कोई नहीं बता रहा, मैं खुद ही आगे चलता हूँ। Which of the following are not classified as financial instrument under IAS 32? अब I S 32 ऐसा हमने स्टैंडर्ड का नाम तो पढ़ा नहीं, बहरहाल कौन से फाइनेंशियल इंस्ट्रूमेंट्स नहीं है यार। ये जो शेयर ऑप्शंस है ना, ये सिलेबस से बाहर की चीज़ है, ये शेयर टाइप चीज़ होती है, तो इसलिए ये तो फाइनेंशियल इंस्ट्रूमेंट है। तो वो पूछ रहे कौन सा नहीं है, इनटेंजिबल फाइनेंशियल इंस्ट्रूमेंट नहीं है, क्योंकि it is financial instrument होने के लिए ना या तो ये राइट टू रिसीव कैश होना चाहिए, या ये खुद कैश होना चाहिए, या लाइबिलिटी टू पे कैश होना चाहिए, ऐसा कुछ भी नहीं है। डेटर, डेटर तो फाइनेंशियल इंस्ट्रूमेंट है। रिडीमेबल प्रेफरेंस शेयर्स, शेयर्स तो वैसे ही फाइनेंशियल इंस्ट्रूमेंट्स होते हैं। 11 एमसीक्यू करने के लिए ना आप ऐसा करें, किताब का पेज नंबर बता दें कौन सा रिवाइज करना है। हेरवे स्पेक्टर, इस इशू को क्लास में छेड़ना कल, ओके, और फिर जूते पड़ेंगे। I S 21 को आप मिक्स कर रहे हो I F R S 9 के साथ। शेयर ऑप्शन मैंने बता दिया कि हमारे सिलेबस में नहीं है, ये शेयर टाइप चीज होती है, इसलिए ये फाइनेंशियल इंस्ट्रूमेंट है। हेरवे स्पेक्टर अब ऐसा तो ना करो ना, I S 21 वाला लफ्ज़ तुम उधर यूज कर रहे हो, मॉनेटरी नॉन मॉनेटरी। पेज 540 और पेज 541, ये दो सफ़े आपको रिवाइज करने पड़ेंगे, 540 भी 541 भी। इसके बाद ये एमसीक्यू समझ आएगा। आगे चले, in order to hold a debt instrument में, होल्ड अ डेट इंस्ट्रूमेंट का क्या मतलब है? Hold a debt instrument, hold, hold का क्या मतलब है? बोल ही नहीं रहा कोई, चलो यार मर्जी है भाई। अच्छा मैं कुछ नहीं कहूंगा, बोल दें, मैं कुछ और सुनना चाह रहा हूँ। आप लोगों ने लिखा है इंटरेस्ट से फायदा लेना हो, होल्ड टिल मैच्योरिटी प्रिंस। अच्छा होल्ड ना परचेज के लिए यूज होता है, ये मैं बताना चाह रहा था। होल्ड इशू के लिए यूज नहीं होता। होल्ड अ डिबेंचर, समझ आ गया? होल्ड का लफ्ज, in order to hold a debenture, यानी ये परचेज वाले डिबेंचर हैं। परचेज वाले जो डिबेंचर है at amortised cost, which two of the following test must be passed, कौन से टेस्ट पास होने चाहिए? होल्ड डिबेंचर्स में किस सफे पे जाऊं? होल्ड डिबेंचर्स परचेज वाले सफे पे जाऊं या सेल वाले सफे पे जाऊं? परचेज वाले सफे पे जाऊं। परचेज वाले सफे पे जाके पेज 544, पेज 544 पे मैंने होल्ड किए हुए डिबेंचर्स, कौन से दो टेस्ट पास होने चाहिए? एक कैश फ्लो कैरेक्टरिस्टिक टेस्ट और दूसरा business model test, B and D. आगे पता नहीं कौन से ऐसी टेस्ट डाले हैं इसने अपनी तरफ से।
Nickel Limited is uncertain of how to treat professional fees. Professional fees भाईजान ट्रांजैक्शन कॉस्ट है, जरा जाके देख लेते हैं। Professional fees is a transaction cost, transaction cost ये देखें जी पेज 541 पे fees and commissions paid to agents, ये ट्रांजैक्शन कॉस्ट है। प्रोफेशनल फीस जो एजेंट को आपने पे की हैं, इनको कैसे ट्रीट करना है? For which of the following investment should professional fees not be capitalise? कब कैपिटलाइज नहीं होंगी? यार ये तो I S thirty eight test करने लग गया। I S thirty eight पे तो कैपिटलाइज होती हैं, याद है? काबिल इस्तेमाल हालत में लाने के खर्चे एसेट की कॉस्ट में ऐड होंगे। आ, और इसमें तो कैपिटलाइज होती हैं। इन्वेस्टमेंट प्रॉपर्टी में भी कैपिटलाइज होती हैं। या I S forty पूछने लग गया एफ वन वाला, इसमें भी कैपिटलाइज होती हैं। F E T O C I में कैपिटलाइज नहीं होती, नॉट बी होती हैं, होती हैं, इसमें भी होती हैं। अब किसमें नहीं होती? F E T P L में नहीं होती। गुड, आगे चलें। एमसीक्यू 14 तो हो गया था। 15 मरकरी लिमिटेड ने परचेज किए हैं 1 million shares in Jupiter, share purchase किए हैं, मरकरी लिमिटेड ने परचेज किए हैं शेयर्स। किताब का पेज नंबर बताएँ जल्दी जल्दी। किताब का पेज नंबर, शेयर परचेज किए हैं, किताब का पेज नंबर, शेयर परचेज किए हैं, किताब का पेज नंबर, शेयर्स परचेज किए हैं, किताब का पेज नंबर, हद हो गई, हद हो गई, शेयर्स परचेज किए हैं, किताब का पेज नंबर किसी ने नहीं बताना, किसी कोई कोई भी नहीं बता रहा। चले मैं खुद ही बता देता हूँ, ये पेज ना 543 है, 546। मियाँ अतीब, सुभान अल्लाह, ये कल आपने मेरे से मिलने कॉलेज में, सात बट 546 पे कहाँ पहुंच गए हो? शेयर परचेज किए हैं, बुक नो है, मैंने अंदाजा लगाया, बुक नहीं है, और अंदाजे तो लगाना यार, ऐसा ना करो, क्लास हो रही है, ये शुगर लगा रहे हो। तो purchase shares for rupees forty, इकतीस दिसंबर सत्रह को इनकी फेयर वैल्यू ये हो गई है। If Mercury were to dispose of the shares broker fees of five lakh, ये क्या है? If Mercury were to dispose of the share broker fees of five lakh to be incurred, सारे सोए हुए हैं। Trade, trading, excellent, Harvey Specter excellent जी, एक और स्टूडेंट ने भी बता दिया, वेल डन। मेरे भाई ये ना कॉस्ट टू सेल है, ये ट्रांजेक्शन कॉस्ट नहीं है, खरीदते हुए हमारी कॉस्ट नहीं इनकर हुई। अगर बेचें तो पांच लाख का खर्चा आएगा। मेरे भाई मैंने कहा था इस स्टैंडर्ड में कॉस्ट टू सेल आपने इग्नोर करनी है। इस स्टैंडर्ड के अंदर <clears throat> आपने क्या करना है, आपने सिर्फ लेनी है अगर ट्रेड करना चाहे, बेचना चाहे तो इतने का बेच सकते हैं। वैसे बेचने का सवाल तो आएगा नहीं हमारे सिलेबस में, क्योंकि बेचना हमारे सिलेबस में नहीं है, लेकिन वो कह रहे हैं कि अगर बेचना चाहे तो इतनी ट्रांजेक्शन कॉस्ट आएगी। फिर भी ट्रांजेक्शन कॉस्ट आपने इग्नोर किया करनी है, कॉस्ट टू सेल इग्नोर करनी है। खरीदते के वक्त जो कॉस्ट आनी थी ना, खरीदने के वक्त जो कॉस्ट आनी थी ट्रांजेक्शन कॉस्ट, वो उसके ऊपर डिस्कशन होती है हमारी। साल के एंड पे फेयर वैल्यू भी दे दे और ये भी दे दे कि अगर बेचें तो इतनी कॉस्ट होगी, उसे पेपर में इग्नोर किया करना है। तो अच्छा यार, अब बड़े हो गए हैं हम, टी अकाउंट बनाए बगैर कर सकते हैं। वन मिलियन की चीज है, फोर्टी रुपीज फोर्टी से फोर्टी एट पे चली गई है, तो टी मिलियन टी अकाउंट बनाए बगैर, टी अकाउंट बनाए बगैर वन मिलियन इंटू फोर्टी, चालीस मिलियन ओपनिंग कॉस्ट है, यानी कि जितने परचेज कॉस्ट है, और अड़तालीस मिलियन वो है, तो अड़तालीस और चालीस का डिफरेंस आठ मिलियन गेन आ जाएगा और बैलेंस शीट में ये अड़तालीस मिलियन पे जाएगा। कौन सी ऑप्शन बनेगी फिर? ऑप्शन बी बनेगी जी, गुड। यकम जनवरी 2018 silver purchased forty thousand rupees ten listed equity shares at a price of thirty per share. ये क्या चीज है? Purchased forty thousand shares, purchased forty thousand shares, forty thousand क्या है जी? गुड, फोर्टी थाउजेंड जो है वो शेयर्स की क्वांटिटी है। टेन क्या है? टेन एफ ही तो ना लिखो ना, पूरा लिखो, फेस वैल्यू है। और रुपीज थर्टी के, रुपीज थर्टी, हाँ रुपीज थर्टी परचेज प्राइस है। अच्छा, शेयर्स के लिए फेस वैल्यू रेलिवेंट होती है? शेयर्स के लिए फेस वैल्यू रेलिवेंट होती है शेयर्स के लिए? क्यों हैरवे स्पेक्टर क्यों रेलिवेंट होती है? क्यों क्यों? ए ए नामी कोई बंदा है, पता नहीं ए नाम क्या नाम है ये, ए कूपन के लिए। अतीब खुदा का खौफ करो अतीब, डिबेंचर के लिए कूपन का लफ्ज यूज होता है, शेयर के लिए कूपन का लफ्ज यूज नहीं होता। एफईटी ओसीआई मॉडल में ये कौन क्या लिख रहा है, किधर पहुंचे हुए हैं? वो खुदा का खौफ करे, इंटरेस्ट इनकम ये क्या हो रहा है इस क्लास में? हद होती है। वैसे सिर्फ एक स्टूडेंट ने सही बताया है, सिर्फ एक स्टूडेंट ने सही बताया। ये एफईटी एससी मॉडल कहाँ से आ गया यार, क्या बातें कर रहे हो? फेस वैल्यू एफईटी ओसीआई मॉडल में आती है। सिर्फ एक स्टूडेंट ने सही, ओ, ए, ए क्या कर रहे हो? ए खुदा का खौफ करो, ए मेरा सवाल समझो क्या है। मैं कह रहा हूं कि शेयर्स के लिए फेस वैल्यू कब इंपॉर्टेंट होती है। हैंड रिटन पेज वन करा करा मर गए। हैंड रिटन पेज वन सिर्फ इस कॉन्सेप्ट के लिए बनाया था, उस, उस कॉन्सेप्ट की भी मत मार दी है सिवाय एक स्टूडेंट के। Interest income, Usama Ali share purchase कर रहे हो, कौन सी इंटरेस्ट इनकम आ रही है यार, किधर कौन सी क्लास में बैठे हो और क्या कर रहे हो और क्या हो रहा है, मुझे नहीं समझ आ रही क्या कर रहे हो। इट्स, इट्स वैसे हाइट ऑफ एनीथिंग यार। ये अगर इस तरह एक दो और जवाब आए तो मैंने मीटिंग छोड़ के चले जाना है, फिर आपस में खुद ही एक दूसरे को समझाते रहिएगा।
अब मैं चैट भी नहीं पढ़ा, मुझे तो दुख हुआ है ये देख के। भाईजान हैंड रिटन पेज वन खोले I F R S nine का और उस पेज के ऊपर बड़ा बड़ा करके लिखा हुआ है। शेयर्स जो थे वो दस रुपए वाले थे और चालीस रुपए के हमने खरीदे थे। तो शेयर्स की फेस वैल्यू के ऊपर सिर्फ़ डिविडेंड निकालना होता है। चाहे F E T P L model है, चाहे F E T O C model है, शेयर की फेस वैल्यू सिर्फ़ इसलिए इंपॉर्टेंट होती है कि हमने उसके ऊपर जो है वो डिविडेंड निकालना होता है और कोई फ़ायदा नहीं शेयर की फेस वैल्यू का। शेयर्स को जब आप खरीदेंगे तो रिकॉर्ड करेंगे हमेशा परचेज प्राइस पे। तो चलें जी, शेयर्स को परचेज प्राइस के ऊपर जो है वो रिकॉर्ड करते हैं हम। अगर हमें I F R S nine मिल जाए, किधर घूम गया है भाई, ये तोबा का टी लिख के भेजें जरा सारे जिन्होंने ये ब्लेंडर मारा है। इंटरेस्ट इनकम वालों तो कल जरा ना क्लास के बाद मिले मेरे से प्लीज़, जिन्होंने इंटरेस्ट इनकम बोले। भाई शेयर्स पे कौन सी इंटरेस्ट इनकम आ जाती है? हद होती है। रात को बुलवा रहे हैं, मेरा I F R S nine घुमा हुआ है। नहीं अब नहीं मैं चैट पढ़ा, पता नहीं ग्यारह मैसेज आए मैं मैं नहीं पढ़ा, लीव it. अच्छा जी, परचेज किए हमने share and irrevocable election. Elective model ना शेयर्स में F E T O C I है, was made to record the shares at fair value through OCI। लिखा हुआ उसने। ट्रांजैक्शन कॉस्ट तीस हजार है एट द, नहीं मैं भाई मैसेज नहीं पढ़ा अब मैं, sorry. At year end of इकतीस दिसंबर दो हजार अठारह the shares were trading at sixty per share. Share बाजार में बिक रहे थे, ट्रेडिंग का मतलब ये नहीं होता कि बेच दिए, बिक रहे थे बाजार में साठ रुपए के एतबार से। तो बस ठीक है, परचेज आप रिकॉर्ड करेंगे चालीस हजार तीस पे और क्लोजिंग वैल्यू आ जाएगी चालीस हजार ज़रब साठ पे, और परचेज में ये भी आएगा, मैं आपको इधर बना के दिखा देता हूँ। टी काउंट, ये टी काउंट बनेगा, परचेज रिकॉर्ड होगी चालीस हजार शेयर ज़रब तीस, क्योंकि F E T O C I है तो ट्रांजेक्शन कॉस्ट भी कैपिटलाइज होगी, और कैरी डाउन निकल आएगा तीस, नहीं कैरी डाउन निकल आएगा चालीस हजार शेयर इंटू साठ रुपए। ये तो आसान सा था। शेयर्स बैलेंस शीट में कितने पे नजर आएँगे, तो इसकी जरूरत ही नहीं थी सारा काम करने की। बैलेंस शीट में शेयर नजर आएँगे चालीस हजार ज़रब साठ पे। ओके आगे, an entity acquires six percent term finance certificate, acquire debenture, acquire debenture a financial asset for rupees nine seventy. ये नाइन सेवेंटी क्या है? नाइन सेवेंटी ये तोबा ऐसे ही लिखे या समझ भी आई थी? ये जरा मुझे बता दें। अफसोस हुआ है ना वैसे अपने ऊपर। अच्छा एन एंटिटी नाइन सेवेंटी क्या है? नाइन सेवेंटी क्या है? अब चल, अब आ जाइए एमसीक्यू सेवनटीन की तरफ। नाइन सेवेंटी क्या है? An entity excellent purchase price है, बिल्कुल सही है, कुछ लोग सही लिख रहे हैं। परचेज प्राइस है, डिस्काउंट पर मिले हैं, बिल्कुल मियाँ थी। अब आप सही जवाब देने लग गए हैं माशाल्लाह, लेकिन एमसीक्यू हमारे खत्म हो गया है। An entity purchases TFC for 970, ये परचेज प्राइस है, 1000 फेस वैल्यू है। Interest receivable annually in arrears, the term finance certificate is redeemable at end of 3 years at a premium. The financial asset is measured at amortized cost. फारग सवाल है। वसीम लिमिटेड, ये दफा आगे साथ सारे फारग सवाल हैं। Waseem Limited issued 10 million 5% debentures, incurring issue cost of 4 lakh. The debentures are redeemable at premium, giving them an effective interest rate of 8%. Effective interest rate हो गया 8%, कूपन रेट हो गया 5%। मुझे बताओ यार ये, अ, 10 मिलियन क्या है? पीपी? पीपी क्या होता है यार? खुदा का खौफ करो। ए यार, ये ए नामी बंदा मुझे प्लीज मिले कल, ए नामी बंदा मिले। अच्छा, कुछ लोग कह रहे हैं इशू प्राइस है, कुछ फेस वैल्यू है। क्या है ये? इशू प्राइस है, फेस वैल्यू है? No one is answering the correct answer. कोई नहीं बता रहा कि ये इशू प्राइस है या फेस वैल्यू है या क्या है। हेरवे स्पेक्टर जीत गए हैं, ए हार गए हैं, और कोई बच्चा बोल नहीं रहा। चलो छोड़ो यार, हमें क्या, हम अपना ca करें। फेस वैल्यू है माशाल्लाह। भाई अगर फेस वैल्यू ये है तो फिर इशू प्राइस क्या है? बोथ हैं। ये ये जवाब मैं सुनना चाह रहा था, बोथ हैं, ये दोनों हैं। अब मैं रेफरी साद भट्ट माशाल्लाह। अब ये देखो ना, Waseem issued rupees 10 million debentures ना लिखा हुआ इसके साथ इशूड रुपीज 10 मिलियन डिबेंचर, इनकी फेस वैल्यू क्या है, इनकी वो क्या है, की होंदा है इशू प्राइस, इशू प्राइस क्या है, तो इसलिए यही फेस वैल्यू है, यही इशू प्राइस है। तो अब सवाल स्टार्ट कैसे करेंगे? सवाल स्टार्ट कैसे करेंगे? मॉडल कौन सा लगाएंगे? डिबेंचर इशू का डिफॉल्ट मॉडल, डिबेंचर इशू का डिफॉल्ट मॉडल जाके देख लेते हैं कौन सा पेज है। डिबेंचर इशू का default model page 547, financial liabilities, debenture issue का default model, amortised cost, default model amortised cost. कैसे शुरू करेंगे?
Issue price minus transaction cost दस मिलियन माइनस चार lakh issue price minus transaction cost से स्टार्ट करेंगे। आगे कुछ भी नहीं है, सवाल खुद ही कर लीजिएगा। Platinum issues rupees 500 million five percent debenture five percent coupon rate हो गया incurring these debentures are redeemable at premium ये तो वही सवाल कॉपी पेस्ट हुआ है ना। पी एंड एल में एक्सपेंस कितना जाना है, वो पूछे। एक्सपेंस कौन सा जाता है? इफ़ेक्टिव वाला कूपन वाला? वो जो हम डायग्राम से बनाते हैं एक्सपेंस कौन सा जाता है? इफ़ेक्टिव वाला कूपन वाला? इफ़ेक्टिव वाला एक्सेलेंट पी एंड एल में ना इफ़ेक्टिव वाला जाता है। इसके बाद जी which of the following statement is correct ओ ज़बरदस्त खत्म हो गए। An investment in equity instruments of an other entity. Investment in equity of another entity. ये कौन सा पेज है? Investment in equity of another entity ये कौन सा पेज है किताब का? Investment in equity of another entity no one is telling excellent 543 वो फ़र्स्ट पेज ऑफ़ चैप्टर तो सही कह रहे हो आप हर चैप्टर मैं इस वक्त वो भी सही कह रहे हैं फ़र्स्ट पेज भी कहने में कोई मसला नहीं, लेकिन मैं असल में पूछना चाह रहा हूँ, ये होती क्या investment in shares of another entity investment in shares of another entity होता है शेयर्स खरीदना। फ़र्स्ट पेज आप लोग सही कह रहे हैं इक्विटी ऑफ़ अनदर एंटिटी लेकिन ये इक्विटी ऑफ़ अनदर एंटिटी ना असल में पेज 543 कहना चाह रहा था। तो पेज 543 के ऊपर जो है 543 के ऊपर we are investing in equity of another entity देखें जरा यहाँ क्या लिखा हुआ है। ये देखें investment in equity of another entity किसी और एंटिटी की बाय करनी है ना, हमारे अपने शेयर तो नहीं हम बाय करते। यानी शेयर्स बाय किए हैं can not be classified as amortised cost बताएँ जी, सही है या गलत है? Shares can not be classified as amortised cost buy किए हैं बाय इन्वेस्टमेंट का मतलब होता है बाय ये नो वाले भी कोई स्टूडेंट्स हैं? ए यार प्लीज़ मेरे से मिलना है आपने कल। एक्सेलेंट बाकी सबने सही जवाब दिया है। Can not be classified as amortised cost आपने नो उस कॉन्टेक्स्ट में तो नहीं लिखा था कि हाँ हाँ कैन not be फिर सही था। तो ये बात सही है। It can not be classified as amortised cost ये देखिए हमारी किताब में लिखा हुआ है investment will never amortise investment in share कभी भी अमोर्टाइज कॉस्ट पे नहीं आने। आगे जी एन हाँ ठीक है a well done an investment in debt instruments of another entity cannot be classified as subsequently measured at FVT OCI. Investment in debt instrument. Investment in debt instruments. Investment in debt, debt instruments जरा ढूंढ लूँ मैं। Page 544. Investment in debt instrument of another entity. ज़ाहिर किसी और के ही आपने डिबेंचर खरीदने हैं ना। Can not be classified as subsequently measured. Subsequently इसको FVT OCI पे नहीं रखा जा सकता। नहीं ये बात तो गलत है यार। सबसीक्वेंटली FVT OCI पे रखा जा सकता है। Can be well done can be तो अब ऑप्शन कौन सी सही हो जाएगी एमसीक्यूज में?
ऑप्शन ए सही हो जाएगी। जी गुड। जी भाई ठीक है। आप हजरात ने अपना कीमती वक्त निकाला। ऑनलाइन बोले, ठीक है जी, इसको मैं रिकॉर्डिंग जरा ऑफ कर लूँ।